अच्छा तो हमारे पास आगे टॉपिक है Translation. Translation में सबसे पहले इनिशिएशन है। तो इनिशिएशन में हमारे पास जो इनिशिएशन स्टार्ट करवाते हैं, इनिशिएशन फैक्टर्स होते हैं। इनिशिएशन फैक्टर्स हमारे पास इसको स्टार्ट करवाएंगे और फिर जब इनिशिएशन कम्प्लेक्स बनता है, इनिशिएशन कम्प्लेक्स में क्या होता है, हमारे पास एक थर्टी एस सब यूनिट होता है राइबोसोम का और एक initiation D R N A होता है, इनिशिएटर टी आर एन ए। वो जो initiator T R N A होता है उसको हमारे पास यहाँ पे I F two G T P लाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास थर्टी एस इनिशिएशन कम्प्लेक्स बनेगा। उसके बाद हमारे पास ये I F two G T P जब I F two G D P में कन्वर्ट होगा तो हमारे पास बड़ा सब यूनिट भी आएगा राइबोसोम का। और जो हमारा इनिशिएटर टी आर एन ए है ये दोनों सब यूनिट्स के पी साइट्स पे अटैच है, जैसे हम यहाँ पे देख सकते हैं पी साइट्स पे अटैच है। अब हमारे पास E F two G T P, ठीक है, ये इलांगेशन फैक्टर्स हैं, ये फिर लाते हैं नए इनिशिएट हमारे पास नए टी आर एन ए को, और उस टी आर एन ए पे हमारे पास एक और अमीनो एसिड बॉन्ड होता है, और फिर ये वो इनिशिएटर टी आर एन ए हमारे ए साइट पे आके अटैच हो जाता है। अब दोबारा जो है ना एक एंजाइम होगा, ठीक है, वो कैटलाइज करेगा इनिशिएटर टी आर एन ए और नए आने वाले जो हमारे पास अमीनो एसिड है उसके दरमियान रिएक्शन करवाएगा और हमारे पास पेप्टाइड बॉन्ड बनेगा। वो पेप्टाइड बॉन्ड बनने के बाद ए साइट पे आएगा, ठीक है, हमारे ए साइट पे आएगा पेप्टाइड बॉन्ड। अब जो है ना हमारे ए साइट पे पेप्टाइड बॉन्ड है और फिर जो हमारा इसके बाद क्या होगा, इसके बाद होगा भाई हमारे पास जो राइबोसोम है वो मूव करेगा। राइबोसोम मूव करेगा, ये फाइव टू थ्री यहाँ पे दिखाया हुआ है, तो इस डायरेक्शन में मूव करेगा और इसके नतीजे में ये मतलब है इस इस साइड पे जब हमारा राइबोसोम जाएगा तो उसके नतीजे में जो हमारा पहले ए साइट था जिस पे हमने कहा है कि उस पे हमारा पेप्टाइड बॉन्ड बना हुआ है, तो वो ए साइट मतलब पहले जहाँ भी था, ठीक है, तो अब वो ए साइट पी साइट की जगह पे आ जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं ये पहले ए साइट हमारा ये था, जब ये मूव किया है, ठीक है, तो यही बॉन्ड हमारा जो है ना पी साइट पे आ गया।
क्योंकि ना राइबोसोम ने मूव किया है तो हमारा ये बॉन्ड जो है ना अब पी साइट पे आ गया। अब दोबारा ए साइट खाली हो गया और इस पर दोबारा नया अमीनो एसिड आएगा और उस अमीनो एसिड को लाने वाला टी आर एन ए होगा, ठीक है। फिर इस तरह से ये स्टेप्स रिपीट होते जाएंगे, हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा अमीनो एसिड्स बनते जाएंगे और फिर इस तरह पॉलीपेप्टाइड चेन बनेगा और फिर हमारे पास प्रोटीन बनेगा। एंड पे जो हमारे आरएनए पे आते हैं, आरएनए पे आते हैं हमारे पास टर्मिन टर्मिनेशन कोडॉन, इनको हमारे पास कौन रिकॉग्नाइज करेगा? रिलीज फैक्टर्स रिकॉग्नाइज करेंगे और फिर वो उसी तरह इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स वो ख़त्म हो जाएगा और ये राइबोसोम के दोनों सब यूनिट एक दूसरे से सेपरेट हो जाएंगे और फिर इस तरह से हमारा प्रोटीन फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद हम थोड़ा ड्रग्स का देखते हैं कि ड्रग्स का क्या है, कैसे कैसे एक्शन है, ठीक है। तो उसमें सबसे पहले है steptomycin का लिखा हुआ है कि steptomycin डिस्टार्ट करता है इनिशिएशन कम्प्लेक्स जो हमारे पास बन रहा होता है उसकी स्ट्रक्चर को डिस्टार्ट करता है। थर्टी सब सब यूनिट जो हमारे पास है उसकी उसकी स्ट्रक्चर को डिस्टार्ट करता है। उसके बाद हमारा tetracycline लिखा हुआ है। tetracycline भी थर्टी एस राइबोसोमल सब यूनिट पे एक्शन है इसका, ठीक है। और ये करता है amino acyl T R N A जो आ रहा होता है, ठीक है, हमारे ए साइट पे amino acyl T R N A. Amino acyl T R N A का क्या मतलब है? इसका मतलब है अमीनो एसिड और टी आर एन ए कॉम्बिनेशन। ये हमारे पास जो आ रहे होते हैं हमारे इस तरह ऐड होने के लिए, तो ये उनको नहीं आने देता और इस तरह से इलांगेशन नहीं होती। उसके बाद हमारा एक है puromycin. Puromycin जो है ये हमारा उससे मिलता जुलता है, amino acyl T R N A से मिलता जुलता ड्रग है। तो इसको ना ये जो जिस जहाँ भी हो रहा होता है हमारे पास प्रोटीन सिंथेसिस, तो वहाँ पे पहले तो इसको खुशी से एक्सेप्ट किया जाता है, लेकिन जब बॉन्ड बनाने वाली बात आती है पेप्टाइड बॉन्ड, तो ये चूँकि ड्रग है ये नहीं बनाता और फिर इस तरह से आगे नहीं होता सारा प्रोटीन सिंथेसिस का काम। इसी तरह हमारे पास क्लो chloramphenicol है, ठीक है। तो ये वाला जो ड्रग है ये कहता है इस enzyme peptidyl transferase enzyme को एंजाइम को इनहिबिट करेगा। जब इस एंजाइम को इनहिबिट करेगा तो हमारे पास पेप्टाइड बॉन्ड नहीं बनेगा और फिर इस तरह से नहीं होगा। आगे हमारे पास एक है Erythromycin का लिखा हुआ है। Erythromycin हमारे पास क्या करता है, जो हमने बताया था कि मूवमेंट होती है।
मूवमेंट जो होती है जिसके नतीजे में ए साइट पी साइट वगैरह चेंज हो जाते हैं तो ये उसको रोकता है और फिफ्टी एस सब यूनिट पे इसका एक्शन होता है तो इस तरह से हमारे पास फर्दर प्रोटीन फॉर्मेशन नहीं होती। So that was all about translation.